इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपको अपने टेलीग्राम की फ़ाइल अपने फ़ोन के file manager में नहीं मिलती है तो गाइस आप इस प्रॉब्लम को किस तरह से सॉल्व कर सकते हो। इसके लिए सबसे पहले आपको अपने file manager को ओपन करना है, जो भी आप यूज़ करते हो। इतना करने के बाद आपको यहाँ इंटरनल पे क्लिक करना है। सो गाइस आपको यहाँ इस इंटरनल स्टोरेज वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इतना करने के बाद अब आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। अब गाइस यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा एंड्रॉयड, आपको इस पर क्लिक करना है। एंड्रॉयड पे क्लिक करने के बाद फिर आपको यहाँ पर एक और ऑप्शन मिलेगा जिसका नाम है मीडिया। अब आपको इस मीडिया वाले ऑप्शन को ओपन करना है। मीडिया को ओपन करने के बाद अब आपको यहाँ पे थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है। फिर गाइस आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा O R G dot Telegram messenger, आपको इसको ओपन करना है। इसको ओपन करने के बाद गाइस जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो मेरे यहाँ पे टेलीग्राम वाला फोल्डर आ चुका है, लेकिन आपको अगर अपने file manager में टेलीग्राम वाला फोल्डर नहीं मिल रहा है सो गाइस आप कैसे फाइंड आउट कर सकते हो, या फिर गाइस आप इसे ओपन करते हो और ओपन करने के बाद दोनों में से कोई भी एक ऑप्शन को ओपन करते हो तो फिर आपको ये फोल्डर जो है एम्प्टी दिखाते हैं। जैसा कि आप देख सकते हो दोनों फोल्डर मुझे खाली दिखा रहे हैं। तो आप इस प्रॉब्लम को किस तरह से सॉल्व कर सकते हो, इसके लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन की होम स्क्रीन पे आना है। होम स्क्रीन पे आने के बाद अब आपको यहाँ पर अपने फ़ोन में प्ले स्टोर को ओपन करना है। प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद अब आपको यहाँ सर्च बार में क्लिक करना है और फिर आपको यहाँ पे सर्च करना है। सो गाइस आपको यहाँ सर्च बार में सर्च करना है एक्सप्लोर file manager. इतना करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस, आपको इस वाले file manager को डाउनलोड कर लेना है। सो मैं इसको इंस्टॉल कर लेता हूँ। सो इंस्टॉल करने के बाद आपको इसे ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको ये सारी परमिशन को अलाउ कर लेना है जो ये मांगता है। तो मैं इस वाली परमिशंस को अलाउ कर लेता हूँ। अलाउ करने के बाद आपको वापस आना है और फिर जो भी परमिशन ये मांगता है सभी को आपको अलाउ कर देना है। इतना करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। सो गाइस हम यहाँ पे सबसे पहले इस इंटरनल स्टोरेज वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। इतना करने के बाद आपको फिर से यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा एंड्रॉयड। अब आपको इस एंड्रॉयड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। एंड्रॉयड पे क्लिक करने के बाद अब गाइस आपको यहाँ पे इस मीडिया वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। मीडिया वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद अब गाइस जैसा कि आप देख सकते हो आपको जो है यहाँ पे टेलीग्राम वाला जो ऑप्शन है मिल जाएगा। आपको सिंपली इसे ओपन कर लेना है। आपको यहाँ पे टेलीग्राम का आइकन भी देखने को मिल जाएगा। आपको इसे ओपन करना है और फिर ओपन करने के बाद अब से कुछ परमिशन मांग रहा है जिसे आपको अलाउ कर देना है।
सो गाइस, इतना करने के बाद आप जैसे ही टेलीग्राम का फोल्डर ओपन करोगे तो आपको यहाँ पे जो है, जैसे ही आप उस परमिशन को अलाउ करोगे आपको यहाँ पे टेलीग्राम का फोल्डर दिख जाएगा। सो इस तरह से आप अपने टेलीग्राम का फोल्डर फाइंड आउट कर सकते हो। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करके जाना और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना।